हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं RK Singh और हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे fundamental of electrical and electronics engineering बोले तो FEEE। तो दोस्तों हम लोगों ने इस सब्जेक्ट से ऑलरेडी एक यूनिट को कंप्लीट कर लिए हैं एंड आज के इस क्लास में हम लोग एक नया यूनिट को स्टार्ट करने जा रहे हैं। यूनिट का नाम है electric and magnetic circuit. Electric and magnetic circuit. तो सबसे पहले देखेंगे कि हमारे सिलेबस में क्या-क्या टॉपिक दिया गया है, हमें क्या-क्या टॉपिक पढ़ना है। तो मेरे पास दो सिलेबस है, एक तो आपका बिहार का सिलेबस, दूसरा है वेस्ट बंगाल का syllabus. According to Bihar syllabus ये आपको मिल जाएगा यूनिट नंबर 4 पे electric and magnetic circuit, and अगर वेस्ट बंगाल की बात करें तो ये यूनिट नंबर 2 पे ही आपको मिल जाएगा। ओके, तो क्या-क्या टॉपिक पढ़ना है देखो, सबसे पहला है EMF, current, potential difference, then power and energy. Okay, तो ये सारे टॉपिक हमें इलेक्ट्रिक सर्किट से पढ़ना है। एंड उसके बाद हम लोग मैग्नेटिक सर्किट पर चले जाएंगे, वहाँ पे हम लोग मैग्नेट के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा, ठीक है, क्या होता है मैग्नेट, मैग्नेट के कुछ प्रॉपर्टी देखेंगे। एंड उसके बाद हम लोग एमएमएफ को डिस्कस करेंगे। एमएमएफ क्या होता है, एमएमएफ का फुल फॉर्म है आपका मैग्नेटोमोटिव फोर्स। एंड उसके बाद नेक्स्ट में है magnetic force, permeability, hysteresis loop, reluctance, leakage factor, BH curve, okay, and hysteresis loss, eddy current loss and क्या है उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जो है उसमें हम लोग दो लॉ को पढ़ने वाले हैं, एक तो फैराडेज लॉ, दूसरा है लेंज लॉ। इन दो लॉ को हम लोग अच्छी तरह से पढ़ेंगे। ओके, नेक्स्ट में हम लोग बात करेंगे dynamically induce EMF and statically induce EMF and principle of self and mutual inductance. तो ये सारे टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, चलो तो ये सारे टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं। And analogy between electric and magnetic circuit तो डेफिनेटली पढ़ेंगे। Electric circuit and magnetic circuit के बीच में क्या-क्या सिमिलरिटी है, क्या-क्या डिफरेंसेस है, वो हम लोग देखेंगे, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Okay, and according to West Bengal syllabus और भी दो तीन टॉपिक एक्स्ट्रा है। क्या-क्या टॉपिक है extra? Energy stored in magnetic circuit and Fleming's left hand rule and Fleming's right hand rule. तो ये, ये जो टॉपिक है ये एक्स्ट्रा है वेस्ट बंगाल सिलेबस के लिए। ओके, इसको भी हम लोग कंप्लीट कर लेंगे इसी यूनिट पे, ठीक है। Then उसके बाद कुछ सिंपल न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जो है हमें करना है इस चैप्टर से, वो क्योंकि पूछा जाता है, ठीक है। चलो, तो ये सारे टॉपिक हमें पढ़ना है एंड सिर्फ बेसिक कंसेप्ट ही लेना है हमें, यहाँ पे ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, ज़्यादा डीप में हमें दिया नहीं जाता है। ओके, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में उतना डीप में आपको कुछ भी दिया नहीं जाता है, सिर्फ उसका बेसिक कंसेप्ट आपको लेना है। सारे टॉपिक को हम लोग बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करेंगे। ओके, क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है आपका FEEE, ये एक्चुअली सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के बच्चों के लिए है, ठीक है। जो भी स्टूडेंट इलेक्ट्रिकल से कर रहे हैं and electronics and telecommunication engineering से कर रहे हैं, तो उन लोगों को ये सारे टॉपिक बहुत ही अच्छी तरह से आगे जाके पढ़ना है, ठीक है। फिर से पढ़ना है आपको सेकंड ईयर में या फिर थर्ड ईयर में, तो आपको डेफिनेटली पढ़ना है, ओके। तो फिलहाल बाकी ब्रांचेस के बच्चों के लिए सिर्फ बेसिक कंसेप्ट ही काफ़ी है। जैसे कि मैं सिविल का हूँ तो मैंने भी इस सब्जेक्ट को पढ़ा था, मैं जब फर्स्ट ईयर में था मैंने भी पढ़ा था, लेकिन सेकेंड ईयर में या फिर थर्ड ईयर में इसका कोई भी काम नहीं हुआ था, ठीक है। सिर्फ बेसिक कंसेप्ट लेने से आपका हो जाएगा, ओके। चलो तो हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का क्लास। बातें बहुत हो गया। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे चार्ज के बारे में। अब ये चार्ज क्या होता है मैंने आप लोगों को पढ़ाया था यूनिट नंबर 1 पे। चार्ज क्या होता है दोस्तों? The amount of electricity, the amount of electricity is called electric charge. The amount of electricity is called electric charge, electric charge, ठीक है। किसी भी एटम पे जितना इलेक्ट्रिसिटी रहता है उसी को हम लोग उसका चार्ज कहते हैं, या फिर हम लोग चार्ज को इस तरह से भी कह सकते हैं, the deficiency of electron and addition of excess electron और in an atom is called electric charge. किसी भी एटम पे, किसी भी एटम पे ये अगर हमारा एटम है, किसी भी एटम पे अगर इलेक्ट्रॉन निकल गया है तो इलेक्ट्रॉन का कमी आ जाएगा यहाँ पे, या फिर इलेक्ट्रॉन इंटर हुआ है, इलेक्ट्रॉन ऐड हुआ है तो फिर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो जाएगा। तो इस प्रोसेस के दौरान एटम पे जो चार्ज आएगा that is called electric charge. बात समझ में आया? मैंने इसको समझा के रखा है। देखो पहले हमारा एटम पे क्या रहता है, सेंटर पे होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस पे रहता है आपका प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, ठीक है। न्यूट्रॉन का चार्ज क्या है, जीरो, प्रोटॉन का चार्ज है पॉजिटिव, ठीक है। इस न्यूक्लियस के चारों ओर रहता है कुछ ऑर्बिट्स, जैसे ये ऑर्बिट्स हो गया, ये इलेक्ट्रॉन ऐसे घूमेगा ऑर्बिट्स पे, ठीक है, ऐसे ये इलेक्ट्रॉन घूमेगा। एंड इलेक्ट्रॉन के चार्ज क्या होते हैं, नेगेटिव। इलेक्ट्रॉन का चार्ज का जो नेचर होता है वो क्या है, नेगेटिव। तो देखो न्यूट्रल कंडीशन पे या फिर स्टेबल कंडीशन पे किसी भी एटम पे प्रोटॉन एंड इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो इक्वल नंबर पे होते हैं। जैसे कि इस एटम पे अगर मान ले आपका 10 प्रोटॉन है तो स्टेबल कंडीशन में 10 इलेक्ट्रॉन रहेगा, तो 10 पॉजिटिव चार्ज एंड 10 नेगेटिव चार्ज दोनों क्या हो जाएगा, न्यूट्रलाइज हो जाएगा। तो ओवरऑल हमारे पास क्या रहेगा, जीरो चार्ज। तो न्यूट्रल कंडीशन पे या फिर स्टेबल कंडीशन पे एटम का कोई चार्ज नहीं होता है, वो न्यूट्रल कंडीशन पे होता है। लेकिन, लेकिन अगर यहाँ से कोई इलेक्ट्रॉन निकल जाए तो क्या होगा, यहाँ से कोई इलेक्ट्रॉन निकल जाए तो क्या होगा, प्रोटॉन का जो नंबर है वो इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। प्रोटॉन क्या हो जाएगा, प्रोटॉन तो ज़्यादा हो जाएगा ना इलेक्ट्रॉन से। ओके, नॉर्मल कंडीशन पे proton is equal to electron, यहाँ से अगर इलेक्ट्रॉन निकल गया तो फिर प्रोटॉन ज़्यादा हो जाएगा, प्रोटॉन का चार्ज होता है पॉजिटिव, इसका नेगेटिव, तो पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो जाएगा। तो ओवरऑल ये एटम हमारा क्या बन जाएगा दोस्तों, पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव बन जाएगा। एंड अगर वहीं पे बाहर से इलेक्ट्रॉन आके ऐड हो जाते हैं इस एटम पे, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन से ज़्यादा हो जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या है, नेगेटिव, तो नेगेटिव पॉजिटिव से चार्ज ज़्यादा हो जाएगा एंड ये बन जाएगा आपका नेगेटिव चार्ज्ड एटम या फिर एनायन जिसको हम लोग कहते हैं। पॉजिटिव बन जाएगा तो इसको हम लोग कैटायन कहते हैं एंड नेगेटिव बन जाएगा तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, एनायन कहते हैं। ओके, एंड इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज है वो आप लोगों को पता होगा, इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होता है, ठीक है। तो हर एक इलेक्ट्रॉन कुछ चार्ज कैरी करता है, उसका कुछ इलेक्ट्रिसिटी रहता है अपना, ठीक है। उसको हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ पे कितना इलेक्ट्रॉन ऐड हुआ है, ठीक है, कितना इलेक्ट्रॉन ऐड हुआ है, तो ये है इलेक्ट्रॉन का चार्ज जिसको हम लोग वन यूनिट मानते हैं। एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज को हम लोग वन यूनिट मानते हैं क्योंकि यही वो सबसे कम चार्ज है जो कि एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इस एटम पे एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आके घुसेगा तो इसका जो चार्ज होगा वो क्या होता है, Q is equal to N E, ठीक है। तो इस एटम का चार्ज क्या होगा, इतना होगा, ठीक है। अगर वहीं पे यहाँ से, यहाँ से एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकल जाता है तो ये जो होगा आपका पॉजिटिव बन जाएगा एंड इसका चार्ज होगा ये वाला, ठीक है। तो दैट इज द चार्ज. तो चार्ज को हम लोग अलग तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं, जैसे कि हम लोगों ने करा था the deficiency of electron and addition of electron, ठीक है। इस बार डेफिनेशन को हम लोग फिर से लिख लेते हैं। अगर आप लोगों ने मेरा क्लास देखा होगा तो इसको मैंने कराया है ऑलरेडी, तो ये देख लो। The deficiency, the deficiency और addition of excess electrons in an atom is called, is called, is called charge, ठीक है, is called charge, okay, ठीक है, is called charge. आप लोग सिंपल तरीके से इसको लिख सकते हैं या फिर थोड़ा सा मॉडिफाई करके लिखना चाहते हैं तो आप लोग इसको लिख सकते हैं। एंड चार्ज का यूनिट क्या होता है दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है, कूलम्ब, ठीक है। चार्ज का यूनिट क्या होता है, coulomb. And one coulomb is equal to क्या होता है बोलो, वन कूलम्ब One coulomb is equal to क्या होता है, आप लोगों को याद होगा, the charge of the total charge of the total charge of six point two five into ten to the power eighteen electrons. तो इतने इलेक्ट्रॉन्स का जो चार्ज होता है, इतने इलेक्ट्रॉन्स का जो टोटल चार्ज होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं बोलो, उसको हम लोग कहते हैं वन कूलम चार्ज। एंड यहाँ से आप लोग एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज निकाल सकते हैं। एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होगा, the charge of electron, the charge of one electron, the charge of one electron क्या होगा बोलो, charge of one electron one by six point two five into ten power eighteen, इसको कर दो तो जो भी मिलेगा वो आपका चार्ज मिलेगा। ठीक है, चलो मैं आपको दिखा देता हूँ क्या होगा। One by six point two five into ten to the power eighteen, इसको करेंगे तो ये मिलेगा हमारा one point six, one point six okay into ten power minus nineteen coulomb, या फिर इसको और भी हम लोग फ्रैक्शन में ले जाएंगे तो ये कुछ इस तरह से होता है। तो इतना कूलम्ब होता है एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज। एंड इतने इलेक्ट्रॉन का चार्ज मिला के जो टोटल चार्ज होगा उसको हम लोग कहते हैं वन कूलम्ब। ठीक है, एंड कूलम्ब को हम लोग और भी एक तरह से डिफाइन कर सकते हैं। देखो वन कूलम्ब हम लोग कह सकते हैं one coulomb, one coulomb is equal to one ampere into one second. ठीक है, मतलब क्या है इसका, एक कंडक्टर है, दिस इज द कंडक्टर. ठीक है, इस कंडक्टर के थ्रू जो करंट जा रहा है वो क्या है, वन एम्पियर। ठीक है, कितने टाइम के लिए जा रहा है, वन सेकंड के लिए जा रहा है। तो एक एम्पियर का करंट अगर किसी भी कंडक्टर के थ्रू एक सेकंड के लिए जाएगा तो जितना चार्ज जाएगा, जितना चार्ज जाएगा इधर से इधर, ठीक है, दिस इज द वन कूलम्ब। बात समझ में आया, this is the one coulomb. So one coulomb can be defined, one coulomb can be defined, can be defined as the amount of electric charge, as the amount of electric charge. One coulomb can be defined as the amount of electric charge from a current of one ampere. अच्छा इधर ही लिख देता हूँ दो तीन word, from a current of one ampere One ampere flowing for one second, flowing for one second, ठीक है। तो किसी भी कंडक्टर में अगर एक सेकंड के लिए एक एम्पियर करंट फ्लो होता है, ठीक है, एक एम्पियर से एक सेकंड के लिए फ्लो होता है, तो जितना चार्ज इधर से उधर जाएगा उसको हम लोग कहते हैं क्या, एक कूलम्ब। या फिर आप लोग यहाँ से एक रिलेट कर सकते हैं कि अगर किसी कंडक्टर के थ्रू एक सेकंड के लिए वन एम्पियर करंट जाएगा तो इसका मतलब इधर से इधर कितना इलेक्ट्रॉन जाएगा दोस्तों, six point two five into ten to power eighteen electron इधर से इधर आएगा, ठीक है। इस बात को समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। One coulomb is equal to कितना होता है, इतना इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है। तो, तो फिर अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन एक सेकंड के लिए इतना एम्पियर का करंट जा रहा है, मतलब कितना इलेक्ट्रॉन जा रहा है, इतना इलेक्ट्रॉन जा रहा है, मतलब वन कूलम चार्ज जा रहा है। तो this is all about the charge. And charge को हम लोग कैसे निकालते हैं, Q is equal to N E, the number of electrons and charge of electron. Okay, number of electrons into charge of electron. Okay, ठीक है, चलो तो इसको मैं इरेज कर देता हूँ पूरा। अभी हम लोग बात करेंगे करंट के बारे में। ओके, तो जब हम लोगों ने पहली बार इसको डिस्कस किए थे तो इतना डीप में नहीं डिस्कस किए थे, तो थोड़ा सा यहाँ पे मैं इसको, अ, कुछ नया इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दिया हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आप लोग यूनिट वन पे इस वाले क्लास को देखा होगा तो वहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन कम था, यहाँ पे मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन जो है आप लोगों को ज़्यादा बताई है। तो रिवीजन का रिवीजन भी हो गया एंड, एंड क्या है कि जो नया इन्फॉर्मेशन था वो भी आप लोगों को मिल गया है। ओके, तो ऐसे ही हम लोग चलते रहेंगे। एंड आई थिंक आप लोगों को चीज़ें जो है समझ में आ रहा है, जो भी मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ। अगर नहीं समझ में आएगा तो फिर थोड़ा सा क्या कीजिएगा कि क्लास को एक बार रिपीट करके देखिएगा उस वाले पार्ट को जहाँ पे आपको समझ में नहीं आया, ठीक है। अगर फिर भी समझ में नहीं आता है तो फिर you can leave a comment, okay, comment कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, चलो तो अभी बात करेंगे हम लोग करंट के बारे में। What is the current? तो करंट क्या होता है दोस्तों, rate of flow of charge, ठीक है, the rate of flow of charge, this is the rate of flow of charge, ठीक है। तो कितना चार्ज कितने टाइम पे पार हो रहा है, क्रॉस हो रहा है, दैट इज द करंट। तो देखो ये हमारा एक, अ, कंडक्टर है, ये हमारा क्या है, एक कंडक्टर है, ठीक है। इसमें हम लोगों ने एक, एक क्रॉस सेक्शन लिए हैं, this is the cross section. इसको हम लोग, अ, एक क्रॉस सेक्शन लेते हैं एक सिक्स, ठीक है। तो देखो अब क्या है कि यहाँ से, यहाँ से इधर से इधर जाने के लिए, मतलब इस वाले सेक्शन को पार करने के लिए टाइम लगा है वन सेकेंड, ठीक है। एंड कितना पार हुआ है बोलो, one coulomb, one coulomb charge पार हुआ है, मतलब कितना इलेक्ट्रॉन पार हुआ है, one coulomb is equal to six point two five into ten to power eighteen electrons पार हुआ है। एक सेकंड में इतना इलेक्ट्रॉन पार हुआ है। तो इसका रेट क्या होगा बोलो, इसका रेट क्या होगा, वन कूलम्ब बाई वन सेकेंड, ठीक है, ओके। या फिर हम लोग कह सकते हैं, आ, या फिर हम लोग क्या कह सकते हैं, six point two five into ten to power eighteen electrons एक सेकंड पे पार हुआ है, ठीक है, एक सेकंड पे पार हुआ है। This is the rate of flow of charge, ठीक है, कितना चार्ज कितने टाइम पे पार हो रहा है किसी भी क्रॉस सेक्शन को, ठीक है। इसी रेट को हम लोग क्या कहते हैं, करंट कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, करंट। करंट बोले तो फ्लो, ठीक है, करंट बोले तो फ्लो। अभी हम लोग किसी भी नदी का अगर पानी का फ्लो का रेट देखेंगे तो उसको भी हम लोग करंट कहते हैं, ठीक है, उसको भी क्या कहते हैं, उसको भी हम लोग करंट कहते हैं, ठीक है। लेकिन वहाँ पे हम लोग उसको कैलकुलेट करते हैं द अमाउंट ऑफ वाटर, कितना वॉल्यूम जा रहा है पानी, ठीक है, कितने टाइम पे कितना वॉल्यूम पानी जा रहा है, उसको हम लोग वैसे ही लिखते हैं, इसका करंट क्या होगा, ठीक है। लेकिन हम लोग पढ़ रहे हैं क्या, एफ ट्रिपल ई, तो हम लोग यहाँ पे चार्ज के बारे में बात करेंगे कि कितना टाइम पे, कितना टाइम पे कितना चार्ज पार हो रहा है। This rate, this rate is called the current, ठीक है। तो करंट के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं लिखेंगे। करंट, करंट को आप लोग, अ, डेफिनेशन अगर लिखना चाहते हैं चलो लिखा देता हूँ। हम लोगों ने इसका डेफिनेशन ऑलरेडी लिख के रखा है, फिर भी लिखा देता हूँ, जो लोग नए हैं वो लोग ज़रूर लिखिएगा। एंड जिन लोगों ने ऑलरेडी मेरे क्लासेस देख चुके हैं फर्स्ट यूनिट का, ठीक है, तो उन लोगों को अगर लिखना है तो लिखो, वरना जो वहाँ पे लिखा था वहीं से काम चल जाएगा, ठीक है। So electric current, electric current may be, may be defined as the electric current may be defined as the time rate, as the time rate of net motion. चलो थोड़ा सा मॉडिफाई करके लिखा रहा हूँ, ठीक है, पहले वाले से थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करके लिखा रहा हूँ। Electric current may be defined as the rate of, as the, as the time rate of net, net motion of an electric charge, of an electric charge, charge across, across a cross sectional boundary, across a cross sectional boundary, ठीक है। तो this is the current, the, this is the electric current, okay. And electric current को हम लोग कैसे लिखते हैं? आई से हम लोग डिनोट करते हैं इसको। इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग कैसे डिनोट करते हैं बोलो? आई से डिनोट करते हैं। And I is equal to क्या होगा दोस्तों? Q by T. And ये क्यू क्या है? क्यू इज द चार्ज, ठीक है, Q is the charge and T is the time, okay. And charge equal to हम हम लोग जानते हैं क्या, एन ई, एन ई होगा टी, ठीक है, ओके। तो this is the, uh, current, this is the electric current and ये है इसका formula I is equal to Q by T, या फिर आप लोग एन ई बाई टी भी लिख सकते हैं। एंड हम लोग, हम लोगों ने चार्ज का और भी एक देखा था, ठीक है, वो क्या था आपका ampere by, ampere by, uh, sorry ampere into second, and यहाँ पे सेकंड तो ये हो जाएगा एम्पियर। तो यूनिट क्या है इसका बोलो, इसका यूनिट क्या है? इसका यूनिट आप लोगों को पता होगा, this is the ampere, okay, this is the ampere. And one ampere किसको कहेंगे बोलो? वन एम्पियर किसको कहेंगे, किसको कहेंगे वन एम्पियर? सिंपल सी बात है, एक कंडक्टर है, ठीक है, ये एक कंडक्टर है, इसका हम लोगों ने क्या रखा, इसका हम लोगों ने क्या रखा, एक बाउंड्री ले लिया, चलो ये वाला बाउंड्री, ठीक है। तो एक सेकंड पे, एक सेकंड पे अगर इस बाउंड्री को वन कूलम्ब चार्ज पार करता है तो इसका जो रेट होगा उस रेट को हम लोग कहते हैं क्या, वन एम्पियर। मतलब इसका रेट क्या है कि एक सेकंड में एक कूलम्ब चार्ज पार होगा, ऑलवेज एक सेकंड में एक कूलम्ब चार्ज पार होगा। तो ये जो रेट है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं वन एम्पियर, ओके। तो वन एम्पियर का डेफिनेशन लिख लेते हैं फटाफट से। वन एम्पियर का डेफिनेशन अगर आपको पूछा जाए तो फिर आप लोगों को तो आना चाहिए, कैसे लिखेंगे वन एम्पियर का डेफिनेशन। देखो, one ampere, a current of one ampere is said to be flowing, a current of one ampere is said to be flowing, flowing is said to be flowing in the conductor. अच्छा इधर ही तो लिख सकते हैं दो बातें, in the conductor, in the conductor, conductor दिख रहा है, हाँ चलो दिख रहा है, in the conductor across, in the, in the conductor when a charge of, when a charge of, when a charge of 1 coulomb is passing, when a charge of 1 coulomb is passing a cross section, a cross section या फिर a point भी हम लोग कह सकते हैं, in 1 second, in 1 second, ठीक है। तो इसको हम लोग कहते हैं क्या, 1 ampere. Okay, 1 ampere. And 1 ampere को हम लोग इस तरह से भी कह सकते हैं, 1 ampere is equal to, 1 ampere is equal to of flow of, flow of 6.1 coulomb बोले तो क्या, 6.25 into ten to the power 18 electrons, electrons in, in, in 1 second, ठीक है। तो एक सेकंड में अगर किसी क्रॉस सेक्शन को, किसी भी बाउंड्री सेक्शन को या फिर किसी भी क्रॉस सेक्शन को इतने इलेक्ट्रॉन्स पार हो रहा है एक सेकंड में, तो उस करंट को, सॉरी, आ, तो ये एस यहाँ पे नहीं लगाना चाहता था यार, यहाँ पे लगाना चाहता, इलेक्ट्रॉन्स होगा क्योंकि बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स है, प्लूरल, प्लूरल, ठीक है। तो एक सेकंड में अगर किसी भी क्रॉस सेक्शन को इतने नंबर इलेक्ट्रॉन पार हो रहा है तो उसका जो करंट है उसको हम लोग कहते हैं 1 एम्पियर। तो this is all about the current दोस्तों। अभी हम लोग चले जाते हैं डायरेक्ट पोटेंशियल पे। What is the potential, इसको भी हम लोग ऑलरेडी सीख के रखे हैं। पोटेंशियल जिसको हम लोग डायरेक्टली क्या कहते हैं, वोल्टेज कहते हैं। पोटेंशियल को ही हम लोग क्या कहते हैं, वोल्टेज कहते हैं, ठीक है। तो वोल्टेज एंड पोटेंशियल एक ही चीज़ है, ओके। चलो तो फिर आप लोग डेफिने-, अ, हेडिंग, हेडिंग में क्या डालिएगा, पोटेंशियल एंड ब्रैकेट में रखिएगा वोल्टेज, ठीक है। पोटेंशियल, पोटेंशियल ब्रैकेट में रखेंगे क्या, वोल्टेज। व्हाट इज पोटेंशियल या फिर व्हाट इज वोल्टेज? तो the ability of charge particle to do work is called electric potential. तो किसी भी चार्ज पार्टिकल का जो कार्य करने का जो क्षमता है, वर्क करने का जो उसका क्षमता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, कहते हैं उसका पोटेंशियल। ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं पोटेंशियल। तो पोटेंशियल का डेफिनेशन बहुत ही इजी है। The ability, the ability of a charged, of a charged particle is called the ability, oh, sorry, the ability of a charge particle, this main बात तो मैंने लिखा ही नहीं, to do work, to do work क्या करने का ability, to do work is called, is called potential, it's potential, potential और वोल्टेज। ठीक है, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वोल्टेज कहते हैं। देखो अब क्या है कि मैं यहाँ पे एक आपका, उम, एटम ले रहा हूँ, ठीक है, एटम, एटम ये है आपका, ऐसे दो इलेक्ट्रॉन का यहाँ पे ज़्यादा एक्सेस मात्रा में दो इलेक्ट्रॉन है, तो इसका जो चार्ज होगा क्या होगा, वो एन ई, मतलब टू ई होगा इसका चार्ज, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे ज़्यादा है, तो ये आपका माइनस टू ई हो गया। देखो ये नेगेटिव हो गया है, ठीक है। अगर यहाँ पे, यहाँ पे किसी, सॉरी, यहाँ पे कोई दूसरा चार्ज पार्टिकल रहेगा जिसका चार्ज है पॉजिटिव, जिसका चार्ज है पॉजिटिव टू, तो देखो ये जो चार्ज पार्टिकल है ये इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो मान लेते हैं ये है फिक्स्ड, ठीक है, ये है फिक्स्ड एंड इसके चार्ज की वजह से ये इसको इधर खींच रहा है, तो ये पॉजिटिव को खींचेगा अपनी तरफ, तो ये आएगा इधर, ठीक है। तो ये, ये अगर आता है तो इसके वजह से क्या होता है, हमारा वर्क होता है, ठीक है। अगर किसी ने किसी को एफेक्ट दिया है, इसकी वजह से ये मूव कर रहा है, इधर आ रहा है, तो मतलब क्या है कि ये चार्ज पार्टिकल हमारा वर्क किया है, थोड़ा सा काम तो किया है ना, इसलिए तो ये आएगा इधर, ओके। तो इसका जो ये एबिलिटी है काम करने का, दूसरे, अ, किसी चार्ज पार्टिकल को अपने तरफ खींचने का या फिर दूसरे चार्ज पार्टिकल को आपको धक्का देने का, धक्का कब देगा, जब इसका चार्ज एंड इसका चार्ज सेम होगा, नेगेटिव नेगेटिव को धक्का देता है, पॉजिटिव पॉजिटिव को धक्का देता है, ये तो हम लोग जानते हैं ना, कूलम्ब्स लॉ है ये एक, ओके, जो हम लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है कि नेगेटिव नेगेटिव को रिपेल करेगा एंड नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करेगा, तो ये वाला इसको अट्रैक्ट करेगा, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा, थोड़ा सा वर्क होगा एंड इसी एबिलिटी को हम लोग क्या कहते हैं, वोल्टेज कहते हैं। अब जिसके पास जितना चार्ज होगा उसका एबिलिटी उतना ज़्यादा होगा, मतलब उसका वोल्टेज उतना ज़्यादा होगा, ठीक है। चलो अब क्या करते हैं हम, अब वोल्टेज के बारे में और दो तीन बातें हम लोग जान लेते हैं। वोल्टेज, वोल्टेज का यूनिट क्या है आप लोगों को पता है। वोल्टेज का यूनिट होता है वोल्ट, ठीक है, वोल्टेज का यूनिट होता है वोल्ट। एंड वोल्टेज को हम लोग कैसे निकालते हैं, वोल्टेज या फिर electric, sorry, electric potential, voltage, voltage is equal to क्या होता है, work done, work done by क्या होता है दोस्तों, बाई होता है आपका चार्ज, कितना चार्ज जो है, कितना वर्क करा है, this is the voltage. Voltage कैसे निकालते हैं हम लोग, ऐसे निकालते हैं। तो वर्क डन को हम लोग W से लिखते हैं एंड चार्ज को Q से लिखते हैं। तो वोल्टेज इज इक्वल टू क्या हो गया दोस्तों आपका, वर्क डन बाय चार्ज, ठीक है, ओके। तो ये जो यूनिट है वोल्ट, तो वन वोल्ट किसको कहेंगे, बोलो वन वोल्ट किसको कहेंगे। इस वाले फॉर्मूला से आप लोग निकालने की कोशिश कीजिए, इस वाले फॉर्मूला से आप लोग निकालने की कोशिश कीजिए इसका डेफिनेशन, वन वोल्ट हम लोग किसको कहेंगे। दोनों को आप लोग यूनिट बना दीजिए, पहले तो दोनों को आप लोग यूनिट बना लीजिए। यूनिट कैसे बनाएंगे, यूनिट कैसे बनाएंगे बोलो। ये वर्क का ऐसा यूनिट क्या होता है, वर्क का ऐसा यूनिट होता है जूल, एंड ये होगा वन कूलम्ब, सॉरी ये वन क्यू नहीं, ये वन सी है, ठीक है, वन सी। तो चार्ज को हम लोगों ने यूनिट मान लिए हैं एंड वर्क को हम लोगों ने यूनिट मान लिए हैं, ठीक है। एंड और एक मॉडिफाई कर सकते हैं, जैसे कि देखो W is equal to, ये जो Q है, Q is equal to हम लोग लिख सकते हैं वन एम्पियर सेकेंड, ठीक है, वन एम्पियर सेकेंड। हम लोगों ने चार्ज में पढ़ा था इसको कि एक एम्पियर का करंट अगर एक सेकंड के लिए जाता है तो जितना चार्ज आएगा वो क्या होगा, एक कूलम्ब होगा। तो हम लोगों ने इसको वन एम्पियर सेकंड मान लिए हैं। तो that here हम लोग ये लिख सकते हैं जूल बाई एम्पियर सेकंड, ठीक है, जूल बाई एम्पियर सेकंड। तो अब इस फॉर्मूला से आप लोग इसका डेफिनेशन निकालने की कोशिश कीजिए। मैंने आप लोगों को पढ़ाया था किस तरह से डेफिनेशन निकाला जाता है, Applied Physics I पे ही मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। तो आप लोगों को ये चीज़ आना चाहिए कि कौन से क्वांटिटी का हम लोग कैसे डेफिनेशन निकालेंगे। तो देखो, देखो हम लोग क्या कह सकते हैं, हम लोग ये कह सकते हैं कि, कि अगर, अगर एक कूलम चार्ज, अगर एक कूलम चार्ज, ठीक है, एक कूलम चार्ज एक कंडक्टर के थ्रू जा रहा है, एक कूलम चार्ज अगर किसी कंडक्टर के थ्रू जा रहा है तो वो कितना काम करेगा, वन जूल काम करेगा, ठीक है, वो कितना काम करेगा, वन जूल काम करेगा। तो फिर इस पॉइंट का जो, ये दोनों पॉइंट का जो आपका वोल्टेज रहेगा वही होगा वन वोल्ट, ठीक है, बात समझ में आया, वन वोल्ट उसको हम लोग कहते हैं वन वोल्ट, या फिर हम लोग कह सकते हैं a charge, a charge of one coulomb, चलो इसको मैं अच्छी तरह से समझा देता हूँ। ओके, घबराना नहीं है। A charge of 1 coulomb receives or deliver a energy of 1 joule. A charge of 1 coulomb, a charge of 1 coulomb receives or deliver energy of 1 joule. Uh, energy of 1 joule is moving through a voltage of 1 volt, is, is moving through a voltage of, through a voltage of 1 volt. ठीक है, मतलब क्या है, मतलब क्या है, देखो एक कूलम चार्ज, एक कूलम चार्ज, ये मैंने एक कंडक्टर लिए हैं, ठीक है, ये मैंने एक कंडक्टर लिए हैं। ओके, तो कंडक्टर में चार्ज कब फ्लो होता है? आप पहले तो ये मुझे आंसर दीजिए, कंडक्टर में चार्ज का फ्लो कब होता है? जब आपका क्या होता है, पोटेंशियल का डिफरेंस आता है। मतलब दो पॉइंट के बीच चार्ज का जो ट्रांसफ़र है वो चार्ज क्यों जाएगा इधर से इधर, क्यों जाएगा? क्योंकि पोटेंशियल का डिफरेंस होगा, वोल्टेज का डिफरेंस होगा। दो पॉइंट, दो पॉइंट के बीच में चार्ज इधर से उधर जा रहा है, मतलब पोटेंशियल इन दो पॉइंट के बीच वोल्टेज का डिफरेंस है। जैसे कि पानी क्यों फ्लो होता है, पानी क्यों फ्लो होता है, एक ऊंची जगह में एक नीची जगह में, तो इसका जो है पोटेंशियल ज़्यादा है, नीची जगह में जो है उसका पोटेंशियल कम है, तो हाई पोटेंशियल से पानी नीचे आएगा। ओके, पानी इसलिए बहता है। एंड इलेक्ट्रिक चार्ज भी इसी तरह से बहता है। इस पॉइंट का जो पोटेंशियल है मान लेते हैं ये है आपका 10 वोल्ट, ठीक है, इस पॉइंट का जो है ये है आपका माइनस दस वोल्ट, तो इसका पोटेंशियल ज़्यादा है, इसका पोटेंशियल कम है, तो चार्ज जो फ्लो होगा, जो करंट होगा वो इस तरह से ऐसे जाएगा, इधर से इधर आपका जाएगा, ठीक है, इधर से इधर क्या होगा, जाएगा, इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा इधर से इधर, चार्ज जो है इधर से इधर फ्लो होगा, ठीक है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? Due to the potential difference, ठीक है, ये वोल्टेज के डिफरेंस है, इसीलिए चार्ज हमारा ऐसा फ्लो होता है। इसके पास नेगेटिव ज़्यादा है, मतलब इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, इसलिए ये सभी इलेक्ट्रॉन इधर देगा एंड इधर से इधर चार्ज हमारा जाएगा। ओके, तो 1 वोल्ट क्या है, देखो 1 वोल्ट क्या है, वन वोल्ट आपका एक ऐसा है कि इस कंडक्टर के थ्रू, इस कंडक्टर के थ्रू वन कूलम चार्ज फ्लो हो रहा है, मूव हो रहा है, इधर से इधर वन कूलम चार्ज आएगा। तो जब ये आएगा तो वो क्या होगा, इधर वो इलेक्ट्रॉन, सॉरी, इधर वो एनर्जी को छोड़ेगा, कितना एनर्जी छोड़ेगा, वन जूल, या फिर वो एनर्जी को रिसीव करेगा वन जूल, ठीक है। तो इसी पोटेंशियल को हम लोग क्या कहते हैं, वन वोल्ट कहते हैं। ओके, इसी पोटेंशियल को हम लोग क्या कहते हैं, वन वोल्ट कहते हैं, क्योंकि वन वोल्ट पोटेंशियल के किसी भी कंडक्टर के थ्रू अगर वन कूलम चार्ज जाता है तो वो कितना एनर्जी रिसीव करता है या फिर कितना एनर्जी वो छोड़ता है, वन जूल छोड़ता है, ठीक है। तो this is the, this is the definition of one volt, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग देखो वोल्ट को हम लोग किलो वोल्ट, मेगा वोल्ट इसमें हम लोग लिखते हैं ज़्यादातर। तो one kilo volt is equal to कितना वोल्ट होता है बोलो, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। One kilo volt is equal to कितना वोल्ट होता है, तो आप लोगों के गांव में या फिर शहर में इलेक्ट्रिसिटी तो जाता होगा, ठीक है ना, तो वहाँ पे ट्रांसफार्मर रहेगा, ट्रांसफार्मर के उधर जाइएगा एंड वहाँ पे एक आपका कॉशन या फिर डेंजर बोर्ड रहता है, ठीक है, वहाँ पे वोल्टेज लिखा होता है, what is the voltage, what is the volt, ठीक है। तो आपको वहाँ पे जनरली देखने को मिल जाएगा, जो हमारे गांव में आते हैं या फिर जो शहर में आते हैं नॉर्मली, वो होता है आपका ग्यारह हज़ार वोल्ट बोले तो यहाँ पे लिखा होता है डेंजर, ठीक है, यहाँ पे एक ऐसे खोपड़ी का साइन रहता है, ठीक है, ऐसे ऐसे बना रहता है डेंजर ग्यारह हज़ार वोल्ट। तो ग्यारह हज़ार वोल्ट बोले तो के वी, ठीक है, के वी का मतलब क्या है, किलो वोल्ट, ठीक है, किलो वोल्ट, किलो वोल्ट, ठीक है, is equal to होता है वन थाउजेंड वोल्ट। एंड अगर कहीं पे आपको लिखा है कि वन में एम भी, एम भी का मतलब है मेगा वोल्ट एंड ये होता है ten to the power six volt, ठीक है। एक के पीछे छः बार जीरो लगा दो तो जितना मिलेगा वही होता है हमारा एम वी, वन एम वी, ठीक है। तो ये रिलेशन आप लोग याद रखिएगा, one kilo volt is equal to one thousand volt and one mega volt is equal to ten to power six volt, ठीक है। चलो तो अभी इसके बारे में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, इसके बाद हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में बात करने वाले हैं। What is the potential difference. Class का टाइम जा रहा है लेकिन कोई बात नहीं, चलो थोड़ा सा आज हम लोग लंबा ले जाने वाले हैं क्लास को, ठीक है। आप लोगों को तकलीफ नहीं होना चाहिए, क्योंकि देखो अगर आप लोगों को सीखना है ना तो आपको थोड़ा सा टाइम तो देना होगा। अगर आपको पढ़ना है, पढ़ के कुछ करना है, नॉलेज लेना है, तो फिर थोड़ा सा टाइम तो आप लोगों को देना होगा। क्योंकि देखो अभी अगर हम लोग यूट्यूब में ही शॉर्ट वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखते ही देखते क्या हो जाता है, एक घंटा दो घंटा पार हो जाते हैं। ऐसा मेरे साथ होता है, मैं जब शॉर्ट वीडियो चालू करता हूँ तो एक के बाद एक आते जाते हैं एंड टाइम जो है वो चला जाता है, पता ही नहीं चलता कि कब एक घंटा से दो घंटा मैंने देख लिया, ठीक है। जब मैं गेम खेलता हूँ तो फिर वो तो टाइम तो कैसे चला जाता है पता ही नहीं चलता, लेकिन जब पढ़ने बैठता हूँ तो टाइम लगता है कि टाइम लगता है कि बहुत स्लो जा रहा है, बहुत ही ज़्यादा टाइम हो गया है, बहुत ही ज़्यादा टाइम मैंने एक्सपेंड कर दिए हैं, ऐसा लगता है। लेकिन असल में ऐसा होता नहीं है। क्यों ऐसा क्यों लगता है हमें? क्योंकि देखो अगर हम लोग पढ़ाई जो है इंटरेस्ट के साथ नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा, हमें लगेगा कि हम लोग बहुत ज़्यादा काम कर चुके हैं, टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है, लेकिन टाइम नहीं होगा। टाइम हम लोगों ने दस मिनट पढ़ा है सिर्फ, हमें लगता है कि हम लोगों ने घंटे से पढ़ रहा पढ़ रहे हैं हम लोग, घंटे से, एक घंटे से। तो इसका उपाय क्या है कि आप लोगों को थोड़ा सा फोकस के साथ क्लासेस को देखना होगा। आप लोग एक घंटे की क्लासेस, दो घंटे की क्लासेस ईजिली देख सकते हैं, बिल्कुल ईजिली देख सकते हैं। थोड़ा सा भी आपको इधर उधर नहीं देखना है, मतलब थोड़ा सा भी आपको इधर उधर फोकस को नहीं हटाना है, आपको इंटरेस्ट लेना है अपने सब्जेक्ट में। जो भी आप लोग पढ़ रहे हैं ना उसमें इंटरेस्ट लीजिए, तो टाइम टाइम कोई फैक्टर नहीं है, ठीक है। एक घंटे का क्लास हो, दो घंटे का क्लास हो, चार घंटे का क्लास हो, आप लोग देख सकते हैं विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, ठीक है। बिना डिस्टर्ब हुए आप लोग देख सकते हैं अगर आपका इंटरेस्ट फोकस सही पे रहता है तो, ओके। तो पढ़ाई करने के लिए थोड़ा सा टाइम आपको क्या देना है, थोड़ा सा फोकस देना है, ओके। अभी चलो हम लोग बात करेंगे पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में। What is the potential difference? Potential difference, the difference between electric potential of any two given point in an circuit is known as potential difference. तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, हम लोगों ने पोटेंशियल को समझे हैं, ठीक है। What is the potential, okay. तो जो वोल्टेज होता है वही होता है पोटेंशियल। तो दो पॉइंट के बीच में जो वोल्टेज का डिफरेंस होगा, किसी भी सर्किट में दो पॉइंट के बीच में जो वोल्टेज का डिफरेंस होगा, this is the potential difference, ठीक है। वही बात को हमें यहाँ पे लिखना है, ओके। ये ये हमारा A point, this is the B point, A point B point, and A point and B point के बीच में पोटेंशियल, ये जो पोटेंशियल है इन दोनों का, इसमें डिफरेंस क्या है वही हमें निकालना है, वही है potential difference. The difference between electric potential, the difference between electric potential of any two given points given points in a in a electric circuit in a electric circuit is known as potential difference, is known as potential difference, ठीक है, is known as potential difference. Okay, and potential difference का जो आपका यूनिट होता है वो भी होता है क्या, वोल्टेज, ठीक है। Unit unit unit, what is the unit, unit is volt, ठीक है। इसका भी यूनिट जो होता है वोल्ट होता है, क्योंकि देखो इसका जो पोटेंशियल है, इसका पोटेंशियल मान लेते हैं वी वी वन वोल्ट, ठीक है। पोटेंशियल का यूनिट क्या है, वोल्ट, ठीक है। यहाँ पे इसका वी टू वोल्ट, ठीक है। दोनों का हम लोग डिफरेंस निकालेंगे, V one minus V two, तो जो यूनिट आएगा वो क्या आएगा, वोल्ट ही तो आएगा ना, तो ये है वोल्ट, ओके, ठीक है। And and according to Ohm law, according to Ohm law हम लोगों ने क्या पढ़ा है, voltage is equal to I into R. From Ohm law, Ohm's law, Ohm जी के लॉ से हम लोगों ने क्या निकाले हैं, voltage is equal to current into resistance. I is equal to क्या होता है, हम लोगों ने अभी देखा है करंट इनटू ये आर जो होता है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस के बारे में हम लोगों ने यूनिट वन पे ही डिस्कस करके रखे हैं। एंड ये जो ओहम्स लॉ है, ओहम्स लॉ के भी हम लोगों ने डिस्कस कर रखे हैं, ठीक है। तो voltage is equal to, voltage is equal to क्या होता है, करंट इनटू रेजिस्टेंस, ठीक है। चलो, तो ये था हमारा पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में। अभी हम लोग चले जाते हैं ई एम एफ, ठीक है। ई एम एफ हम लोग बात करेंगे अभी क्या, ई एम एफ के बारे में। What is the full form of E M F, आप लोगों को पता है तो मन ही मन में अगर आप लोगों को पता है तो फिर बताइए फटाफट से, मेरे को ना बताने से भी चलेगा। आप लोग अपने आप को बताइए कि हाँ पोटेंस ई एम एफ का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ठीक है। अपने आप को सुनाइए, अपने आप को सुनाइए कि ई एम एफ का फुल फॉर्म क्या होता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ओके, ठीक है। E M F, E M F, sorry E M F क्या होता है, ई एम एफ का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रो मोटिव फोर्स, ठीक है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो ईएमएफ क्या होता है दोस्तों? इसको हम लोग कह सकते हैं ये मोटिवेशन है, ये मोटिवेशन है। इलेक्ट्रिक सर्किट में एक तरह का मोटिवेशन का काम करता है जिसकी वजह से करंट फ्लो होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन देखो एक कंडक्टर पे, अब यहाँ पे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होगा, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रॉन होगा, ये इलेक्ट्रॉन फ्लो क्यों करेगा बोलो, क्यों फ्लो करेगा? तो ये जो ईएमएफ है ये इसको मोटिवेशन देता है कि भाई तुम लोगों को अभी फ्लो करना है, ठीक है। ये वो एफर्ट है जो कि ये इसमें इलेक्ट्रॉन को मूव करने, करने में क्या करता है, इसको क्या करता है बोलो, सहायता करता है, इसको हेल्प करता है। ओके, ईएमएफ क्या होता है? EMF is the electrical effort required to drift the free electron in one particular direction in a conductor is called electromotive force. बोले तो क्या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स एक आपका इलेक्ट्रिकल एफर्ट है, एक इलेक्ट्रिकल टाइप ऑफ फोर्स मान लीजिए, इलेक्ट्रिकल फोर्स है, इलेक्ट्रिकल एफर्ट या फिर इलेक्ट्रिकल फोर्स, जो कि इस इलेक्ट्रॉन को, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, इस इलेक्ट्रॉन को एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कराने के लिए इसको क्या देता है, दबाव देता है, ताकि ये आपका मूव करे। तो इसी एफर्ट को हम लोग क्या कहते हैं, ईएमएफ कहते हैं, ठीक है। इसी एफर्ट को हम लोग क्या कहते हैं, ईएमएफ कहते हैं। The electrical, electrical effort, the electrical effort required to drift, required to drift the free electrons, uh, drift the free electrons in one particular direction, in one particular direction in a conductor is known as, known as EMF, ठीक है, EMF। ओके, ठीक है, देखो मैंने क्या लिया, एक कंडक्टर लिया। This is the conductor. Conductor किसको कहते हैं? जिसके थ्रू इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है, मतलब करंट जो है, इलेक्ट्रिक चार्ज जो है वो फ्लो हो सकता है, उसको हम लोग कंडक्टर कहते हैं। जैसे कि तार होता है, तार हम लोगों ने देखा है, बल्ब जलाते हैं तार के सहारे। ओके, तो ये तार है एक, तो इसमें क्या रहेगा, ये मेटल का है तो फिर इसमें बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन रहेगा। ठीक है, इसमें बहुत सारे क्या रहेगा, फ्री इलेक्ट्रॉन रहेगा। लेकिन ये फ्री इलेक्ट्रॉन क्या है, इसी कंडक्टर के अंदर है। ठीक है, ये फ्लो नहीं कर रहा है इनिशियल कंडीशन पे, ये आपका फ्लो नहीं कर रहा है। लेकिन, लेकिन अगर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग लगाएंगे एक इलेक्ट्रिक सोर्स। चलो ये प्लस है, ये माइनस है, ये क्या है बोलो, दिस इज द बैटरी. ठीक है, ये बैटरी है। एंड यहाँ पे हम लोग लेते हैं एक, दिस इज द बल्ब. ठीक है, ये है हमारा बल्ब। ओके, तो मैंने माइनस को ऐसे करके ऐसे लगाया एंड इसको इधर से इस तार पे कनेक्ट कर दिया। तो ये जो, ये जो देख रहा है आपको, ये भी एक तार है, कंडक्टर है। ठीक है, एंड इसको इसके साथ जोड़ दिया। तो जोड़ देने से क्या होगा बोलो, सिंपल सा बात है, ये आपका क्या करेगा, ग्लो करने लगेगा। ठीक है, ये आपका क्या ग्लो करने लगेगा। सिर्फ ग्लो करेगा क्या, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है इसमें कुछ परिवर्तन नहीं आएगा बोलो, इसमें कुछ परिवर्तन नहीं आएगा, आएगा क्योंकि ये जो नेगेटिव पॉइंट है यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है इस तरफ मूव करेगा, ऐसे इस तरफ मूव करेगा। ठीक है, ये अभी जो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है ये इधर मूव करेगा। ठीक है, अभी आपको क्या देखने को मिल रहा है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो देखने को मिल रहा है। इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, ड्रिफ्ट हो रहा है, एक जगह से दूसरी जगह पे जा रहा है। किसके वजह से, किसके वजह से जा रहा है, दिस बैटरी के वजह से, ये बैटरी के वजह से जा रहा है। ओके, तो इस बैटरी के सहारे हम लोगों ने क्या लगाए हैं बोलो, इस, इसमें एक इलेक्ट्रिकल एफर्ट लगाए हैं, इस कंडक्टर में एक इलेक्ट्रिकल एफर्ट लगाए हैं, लगाए हैं एंड जिसके वजह से ये सब इलेक्ट्रॉन जो है वो ड्रिफ्ट हो रहा है, एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है। तो इस सर्किट के लिए हम लोग इसको कह सकते हैं ई एम एफ, क्योंकि ये बैटरी जो इलेक्ट्रिकल एफर्ट दे रहा है यही है आपका ई एम एफ। ठीक है, तो वो सोर्स, वो एफर्ट जिसकी वजह से किसी भी कंडक्टर में जो इलेक्ट्रॉन है, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, वो एक डायरेक्शन पे चलने लगेगा, उसी इलेक्ट्रिकल एफर्ट को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स हम लोग जनरली सर्किट में कैसे देते हैं, इलेक्ट्रिक सप्लाई प्रोवाइड करके। ठीक है, बैटरी के सहारे हो या फिर दूसरे किसी सप्लाई के सहारे हो, हम लोग ऐसे देते हैं। एंड उस बैटरी से जो एफर्ट देता है बैटरी, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं ई एम एफ। ओके, ठीक है, चलो अब ई एम एफ को हम लोग कौन से सिंबल से डिनोट करते हैं, आ, इसको हम लोग डिनोट करते हैं, it is, it is, it is denoted by ठीक है, इस तरह के जो ई है इस सिंबल से हम लोग कहते हैं, ये वाला ई नहीं यार, ये वाला ई, ठीक है, ओके। तो इस तरह से हम लोग उसको इस सिंबल से जो है हम लोग उसको डिनोट करते हैं। एंड अगर फॉर्मूला की बात करें तो फॉर्मूला जो होगा एप्सिलॉन is equal to क्या होता है, V is equal to I R, V is equal to I R. V क्या है, the voltage, okay, the voltage where, where इस फॉर्मूला में V क्या है, V is equal to voltage of the cell, ठीक है, जो बैटरी हम लोग लेंगे वो सेल, सेल कहते हैं उसको, तो voltage of the cell. And I क्या है, आई क्या है दोस्तों, current across the circuit, current across the circuit. तो जो करंट फ्लो हो रहा था, करंट अक्रॉस द सर्किट, ठीक है। एंड ये आर क्या है, internal resistance of the cell, ठीक है। तो देखो जो भी बैटरी हम लोग लेंगे, जो भी सेल लेंगे, उसमें थोड़ा ना थोड़ा अपना एक रेजिस्टेंस रहता है, ठीक है, मतलब उसका एक कमजोरी रहता है जिसको हम लोग कहते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस। एंड इस इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से बैटरी का जितना रेटेड, रेटेड वोल्टेज रहता है उसके थोड़ा सा कम हमें मिलता है, ठीक है, ओके। तो ये होता है हमारा आर। एंड यहाँ पे ये जो है this is the electromotive force, okay दोस्तों। चलो तो अब यूनिट ऑफ ईएमएफ क्या है, यूनिट ऑफ ईएमएफ सिंपल सी बात है, यूनिट ऑफ ईएमएफ, ईएमएफ का यूनिट हम लोग कैसे लिखते हैं, अरे बैटरी का जो वोल्टेज होगा this is the EMF, okay, तो वो भी होता है आपका वोल्ट। यूनिट ऑफ ईएमएफ ये होता है क्या, वोल्ट, ओके। एंड वोल्ट को कैसे हम लोग लिखते हैं, जूल बाई कूलम्ब। वोल्ट को हम लोग कैसे लिख, कैसे लिखते हैं, वोल्टेज को कैसे लिखते हैं, वोल्टेज को या फिर वोल्ट को हम लोग, अ, वोल्ट को कैसे लिखते हैं, वोल्ट को कैसे लिखते हैं, जूल बाई कूलम्ब, ओके। चार, अ, sorry, work by charge, joule by coulomb, okay, ठीक है। चलो तो अभी जो है हमारा आज का आखिरी topic, that is difference between electromotive force and potential difference, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी हम लोगों ने देखा अभी, ये इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है, एंड पोटेंशियल डिफरेंस को हम लोगों ने ऑलरेडी देखा है। तो इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस रहता है, क्या क्या डिफरेंस है वो देख लो, अपने स्क्रीन पे आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ से आप लोग इस डिफरेंस को लिखिए, क्योंकि बोर्ड में लिखेंगे तो और भी ज़्यादा टाइम जाएगा।
तो देखो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्या कहता है, EMF is defined as the work done on a unit charge. तो यूनिट चार्ज में कितना वर्क डन हुआ है, दिस इज द EMF, ठीक है। एंड पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, potential difference is defined as the energy which is dissipated as the unit charge pass through a the component, ठीक है। तो किसी भी कंपोनेंट के थ्रू अगर कोई भी चार्ज, यूनिट चार्ज पास होता है तो वो जितना एनर्जी, अ, डिसिपेटेड करता है, मतलब जितना एनर्जी वो छोड़ता है या फिर जितना एनर्जी लॉस होता है वो वहाँ पे, ठीक है, वो इधर से उधर जाने के लिए वही होता है आपका क्या, potential difference. EMF remains constant, तो ईएमएफ जो होता है वो कांस्टेंट होता है, लेकिन, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस आपका टाइम के साथ साथ वो क्या कम हो जाता है, पोटेंशियल डिफरेंस वो कम हो जाता है, जितना हम लोग यूज़ करेंगे वो आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा धीरे धीरे। देन उसके बाद EMF is independent of circuit resistance, तो ईएमएफ सर्किट रेजिस्टेंस के, अ, से क्या है, इंडिपेंडेंस, मतलब सर्किट रेजिस्टेंस के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। लेकिन potential difference depends on the resistance between the two points during the measurement. तो दो पॉइंट के जो हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस माप रहे हैं, ठीक है, उन दोनों के बीच में क्या रेजिस्टेंस है उसके ऊपर डिपेंड करेगा पोटेंशियल डिफरेंस। देन उसके बाद due to EMF electric magnetic and the gravitational field is cause. तो ईएमएफ की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है, magnetic field and gravitational field जो है वो जनरेट होता है। And due to potential difference the only electric field is induce. तो पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिकल फील्ड आपका आता है, ठीक है। And it is represented by E, E बोले तो यहाँ पे एप्सिलॉन होगा, ठीक है, okay. And, uh, it is represented by V, it is represented by V. तो ये जो मैंने एप्सिलॉन लिखा है उसको आप ई से भी लिख सकते हैं। ई से जनरली हम लोग एनर्जी को ही लिखते हैं, लेकिन आप लोग यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तो हम लोग फिजिक्स की नहीं बात कर रहे हैं, तो फिर यहाँ पे हम लोग ई लिख सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग ई लिखेंगे तो फिर आपको होयर लिख के बता देना है E is equal to electromotive force. जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया है आप लोग V is equal to voltage of the cell and I is equal to current across the circuit. तो जब कभी भी आप लोग कोई एक फॉर्मूला लिखेंगे जहाँ पे कुछ, अ, सिंबल यूज़ होगा तो उस सिंबल का मतलब क्या है आप लोगों को साइड में लिख देना है, ठीक है। ये गलती आप लोग, अ, बिल्कुल मत करिएगा, लिख के आइएगा, लिख के आइएगा कि किसका कौन सा सिंबल का मतलब क्या है वो आप लोग पीछे ज़रूर लिखिएगा, होयर लिख के आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। चलो तो क्लास को जो है आज हम लोग यही पेंट करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग, अ, बात करेंगे एनर्जी, पावर एंड कुछ फॉर्मूला जो है, कुछ रिलेशंस जो कि हम लोग इलेक्ट्रिक सर्किट में ज़्यादातर यूज़ करते हैं, वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में बात करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। चलो तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना पढ़ाई बराबर करते रहना एंड थोड़ा सा खुद से पढ़िए। जैसे कि मैंने कहा आप लोगों को थोड़ा सा मेहनत तो करना है, अगर अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको खुद से ज़्यादा मेहनत करना है, ठीक है। मेरे तरफ से जितना हो सकेगा मैं कराऊंगा, क्योंकि मेरा भी एग्ज़ाम चल आ, मेरा भी एग्ज़ाम आ, आ गया है एंड वो जनवरी के आखिर में है, तो मुझे भी थोड़ा सा पढ़ाई करना पड़ रहा है एंड इसीलिए टाइम बहुत ही कम मिल रहा है आप लोगों के लिए। फिर भी मैं मैनेज कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो डिपेंडेंट बिल्कुल मत होइए, खुद से थोड़ा सा पढ़ाई कीजिए, जितना हो सके पढ़ाई को बढ़ाइए धीरे धीरे से। ओके, चलो तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना एंड पढ़ाई बराबर करते रहना। Thank you very much.